नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में हम बस का सफर करने वाले हो और हमारा ये सफर पांडी चेरी बस स्टेंट से सुरू हो गया है और पांडी चेरी 17 किलोमेटर का होने वाला है और इस 170 किलोमेटर के सफर में हमें 4 गंटा लगेगा और इसका हमारा किराया 125 रुपे लगा है यह हमारी बस है आपके सामने वैसे पांडी चेरी में एक दिन का रुपना हुआ जो मैं बस टेन के सामने ही 500 रुपे का होटल लेकर एक रात मैंने यहाँ पर बुजारी और आज सुबह यह सफर मैंने तकरीबन दोपर का टाइम है दोपर में यह सफर मैंने शुरू कर दिया है वैसे आज सुबह जल्दी ही उठ गया था आस्ता वगेर करके सुबह में बीच पर घुमने के लिए चला गया था यहाँ का बीच अपनी खुपशुर्ती के लिए फेमस है उस पर मैंने तकरीबन दो गंटे बिताए सुबह सुबह बीच पर घुमने का मज़ा ही कुछ और होता है और वै बीच यह दी पांडी चरी का है तो मज़ा दोगुना हो जाता है वशे यह दोगुना मज़ा लेने के बाद ओटल आ गया अगले सफर की तैयारी करनी थी ओटल में चेक आउट करते ही बस स्टेंड पे पहुंचा तो मुझे यह बस स्टेंड से बाहर निकलती हुई मिल गी मैं इसमें आ गया और यह बस रवाना हो गई यह बस मुझे चार गंटे में चेन्नई पहुंचा देगी जैसा मुझे बताया गया है एलेक्टर के दौरा ड्राइवर के दौरा चेन्नई काफी बड़ा सहर है यह बस मुझे अधियार तक ही लेकर जाएगी वहां से चेन्नई सेंट्रल मुझे जाना है जो आगे 12 किलोमेटर और रह जाता है तो वहां अधियार से चेन्नई सेंट्रल जाने के लिए मुझे लोकल बस पकड़नी होगी लेनी होगी और क्री होती है यह मेरा सफर पांडी चेरी से चलनाई तक का समुंदर के नजदीक नजदीक ही चलने वाला है जिससे रास्ते में बहुती खुबसुरत नजारे हमें देखने को मिल रहे हैं जैसे आप देखेंगे तो राइट साइड में समुंदर नजर आ रहा है और यह कोस्टल का सफर करने का अपना अलग ही आनन्द होता है सफर में ठकान अपने आप खतम हो जाती है इस तरह से यह सांदार सफर पांडी चेरी से चलनाई तक का इस बस के दोबारा हम कर रहे हैं उम्यद करते हैं आपको भी अच्छा लग रहा होगा आपने यहां यह वीडियो देखा है पुरा वीडियो आप देखें और इस पुरे सफर का आनन्द आप ले आपको कैसा लगता है कमेंट करके हमें जरूर बताना अच्छा लेन तक कर्श करते हैं जरूर इस प्टनाई यहां अच्छा अच्छाप का आनन्द आपको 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 कर दोग्स झाल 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 चन्नई भारत का काफी बड़ा एक सहर तमिल नाडू का सबसे बड़ा सहर और भारत का भी चोथा सबसे बड़ा सहर है एक महानगर है और वहाँ पर मैं अगले दो दिन तक रुकने वाला हूँ और वहाँ भी बहुत सारी एक्टिविटी मैंने प्लान कर रखी है और उमीद है पोसिस करेंगे हर चीज को देखने की यतना मेरे पास टाइम है उस हिसाथ से आप बने रहें इस पुरे सफर में और मेरे साथ में ये पुरा सफर आप भी इंजोई करें और ये दिया आप चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजे जिससे आगे आने वाले वीडियो आपके बास सबसे पहले पहुंच सके पॉक के आगे बास गुट है चन्नाई के इस वीडियो को यही तक रखेंगे आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपने पूरा वीडियो देखा अभी हम चन्नाई पहुंच गए हैं अधियार पहुंच गए हैं और यहां से सेंट्रल जाना है जो मैंने जैसे पहले बताया 12-13 किलोमेटर है मुझे लोकल बस सियासे पकरनी पड़ेगी तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक आप अपना और अपनों का द्यान रखें जै हीन जै भारत